हेलो स्टूडेंट्स, आज हम चैप्टर तेरह पृष्ठीय क्षेत्रफल और आयतन एक्सरसाइज तेरह पॉइंट एक से क्वेश्चन नंबर एक सॉल्व करेंगे। आने वाले परीक्षा में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लग रहा था, इसलिए मैंने सोचा कि चलो इसी को सॉल्व करते हैं। दो घनों जिसमें प्रत्येक का आयतन चौंसठ सेंटीमीटर क्यूब है के संलग्न फलकों को मिलाकर एक ठोस बनाया जाता है, इससे प्राप्त घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करें। देखिए, दो घन है जिसमें प्रत्येक का आयतन चौंसठ सेंटीमीटर क्यूब है। तो देखिए, पहले हम दो घन बना लेते हैं। देखिए, इस तरह से घन, घन किसे कहा जाता है, यानी जिसकी लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई तीनों बराबर हो वो घन होता है। तो चलिए इस तरह से घन बना लिए, ये लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई इसके बराबर है। एक और बना लेते हैं यहीं पर हम, चलिए एक और बना लेते हैं। ये दो घन है, इन दोनों को मिला दिया जाता है तो इससे एक घनाभ प्राप्त होता है। घनाभ किसको कहा जाता है, जिसकी लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई बराबर ना हो। जैसे माचिस है, माचिस का डिब्बा जो है वो घनाभ है, तो और लूडो का जो पाशा होता है वो आपका घन है। तो यही आप समझ जाइए कि ये दो घन है, लेकिन इसको मिला देंगे तो ये घनाभ प्राप्त होगा। चलिए अब हम ये घनाभ बना लेते हैं। चलिए दोनों को मिला करके ये घनाभ बना लेते हैं। इस तरीके से ये घनाभ बना लिए। चलिए ये घनाभ हो गया। मान लेते हैं कि इस ये यहाँ पर वो यहाँ पर इसका ज्वाइंट है, मिलाया गया है। तो अब क्या कहता है कि नया जो घनाभ बना दोनों को मिलाने के बाद, तो इसका पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करना है। तो आप सबसे पहले देखिए, ये जो घन है हमारे पास, इसका आयतन है चौंसठ सेंटीमीटर क्यूब। तो घनाभ का आयतन देखिए हम बनाना शुरू करते हैं, सीधे हल में चलते हैं। घन का आयतन चौंसठ सेंटीमीटर क्यूब, ये घन का आयतन हो गया। अच्छा, घन का एक भुजा हम निकालते हैं। एक भुजा, एक भुजा क्या हो जाएगा, देखिए घन का आयतन क्या होता है, लंबाई गुना चौड़ाई गुना ऊंचाई। तो चूंकि लंबाई चौड़ाई ऊंचाई बराबर है, तो जाहिर सी बात इसके लिए हम क्या करेंगे, ये देखिए क्यूबिक रूट निकाल लेंगे हम चौंसठ। इसको हम हल करेंगे तो कितना हो जाएगा, यहाँ तीन लिख देते हैं, चार गुना चार गुना चार, देखिए चार चौक सोलह, सोलह चौक चौंसठ, यानी चार क्यूब हो जाएगा। ये हो जाएगा चार क्यूब, तो क्यूब और क्यूबिक रूट ये दोनों खत्म हो जाएगा, इसका मान चार हो जाएगा। इसका मतलब ये चार सेंटीमीटर का है, ये भी चार सेंटीमीटर हो जाएगा, ये भी चार सेंटीमीटर हो जाएगा, ये भी चार, यानी प्रत्येक भुजा चार चार सेंटीमीटर, यहाँ भी चार होगा, यहाँ भी चार होगा, चूँकि दोनों समान आयतन का है। अब देखिए इसको जो मिला के हम घनाभ बना दिए, तो घनाभ की लंबाई देखिए यहाँ से यहाँ तक चार, फिर यहाँ से चार, तो ये कुल मिला कर हो जाएगा आठ सेंटीमीटर।
और ये फिर चार ही रहेगा, ये भी चार रहेगा, यहाँ फिर आठ हो जाएगा, ये भी चार रहेगा, यानी लंबाई चौड़ाई ऊंचाई आपको पता लग गया। चलिए हम क्या करेंगे, घनाभ का, घनाभ की लंबाई हम निकाल लेते हैं। घनाभ की लंबाई का मतलब एल, लंबाई यानी एल यहाँ लिख देते हैं, चलिए ब्रैकेट में एल बराबर हो गया आठ सेंटीमीटर। अच्छा चौड़ाई, चौड़ाई को बी कहा जाता है, ब्रेथ, ये हो गया कितना चार सेंटीमीटर। और ऊंचाई, ऊंचाई हो गया एच, और ये हो गया कितना चार सेंटीमीटर। देखिए ऊंचाई भी चार सेंटीमीटर हो गया इसका, ऊंचाई चार, चौड़ाई चार और लंबाई केवल आठ सेंटीमीटर हो गया। तो अब हम घनाभ का क्षेत्रफल निकाल लेंगे। चलिए घनाभ का क्षेत्रफल, घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल, पृष्ठीय यानी संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल। देखिए इसका क्षेत्रफल यदि आप फॉर्मूला भूल जाए तो एक तरीका हम बता देते हैं आपको निकालने का। देखिए ये जो सरफेस यहाँ साइड में आपको दिखा रहे हैं, यहाँ पर भी है, उसके दूसरे साइड में भी है, तो इसका जो क्षेत्रफल होगा उसको दो से गुना कर देंगे तो उस साइड वाला भी निकल जाएगा। ठीक, ये जो फेस है, ये जहाँ से मेरा कलम घूम रहा है, इसका यदि निकाल करके हम दो से गुना कर देंगे तो दूसरा साइड वाला भी निकल जाएगा। फिर ऊपर वाला का निकाल करके दो से गुना कर देंगे तो तीसरे नीचे वाला का भी निकल जाएगा। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, इसका फॉर्मूला जो होता है, देखिए टू इंटू, सबसे पहले हम दो से डायरेक्ट गुना कर देते हैं, टू इंटू यानी two into L, L B plus B H plus L H. L B का मतलब एल गुना बी, बी एच का मतलब बी गुना एच, यानी टू इंटू लंबाई गुना चौड़ाई जोड़ चौड़ाई गुना ऊंचाई जोड़ ऊंचाई गुना लंबाई, ये होता है इसका घनाभ का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल। चलिए इसी पर हम बैठा देते हैं। टू इंटू लंबाई कितना है, लंबाई आपके पास है आठ, आठ गुना चार जोड़ फिर यहाँ चार गुना चार जोड़ फिर लंबाई आठ गुना ऊंचाई चार, दो गुना आठ चौक बत्तीस जोड़ चार चौक सोलह जोड़ आठ चौक बत्तीस, ये हो गया। अब इसको गुना कर देते हैं हम, बत्तीस दूनी चौंसठ और सोलह अस्सी, अस्सी गुना दो गुना अस्सी हो गया, बराबर हो गया अस्सी दूनी एक सौ साठ, ये आपका आंसर हो गया। चलिए क्वेश्चन नंबर दो के लिए आप जो है इन स्क्रीन में देखेंगे क्वेश्चन नंबर दो मिल जाएगा, यानी वीडियो खत्म होते होते। और इसका सोल्यूशन का यदि आप पीडीएफ चाहते हैं तो टेलीग्राम चैनल में आपको मिल जाएगा, टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ रहेगा।